All India bar examination जो सोलह टाइम हुआ था उसकी जो certificate of practice होता है C O P जिसको हम बोलते हैं, जिसकी मदद से आप कोर्ट के अंदर लाइफ टाइम तक जो है प्रैक्टिस अपनी कर सकते हो, जिस सिर्फ और सिर्फ इस particular all India bar examination का एग्जाम देने के बाद C O P के सर्टिफिकेट की मदद से, तो वो बार काउंसिल के द्वारा जो है रिलीज कर दिया गया है। जैसे कि अगर आपको देखना है कि certificate of practice का जो सर्टिफिकेट है वो होता कैसा है और जो परमानेंट एनरोलमेंट का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको जब भी मिलता है जब आप अपना ए आई बी का exam, all India bar examination का जब आप एग्जाम क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आपको परमानेंट एनरोलमेंट का भी एक सर्टिफिकेट मिलता है। तो वो भी कैसा होता है आप लोग अगर देखना चाहते हो तो मैं आज इसी वीडियो के अंदर आपको दिखाता हूं। जैसे कि हम इसको बोलते हैं अपना certificate of practice, ये एक certificate of practice का आपका सर्टिफिकेट होता है। ये आपको लेना कैसे है, आपको ये मिलेगा कैसे, मैं भी आपको पूरी वीडियो के अंदर ये बताऊंगा। ये जो आपको स्टेट्स के नाम दिखाई दे रहे हैं तो इन इन स्टेट्स के जो है बार काउंसिल के द्वारा जो है C O P का सर्टिफिकेट रिलीज कर दिया गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये C O P का हमारा सर्टिफिकेट होता है, ये आपको मिलेगा कैसे, बहुत सिंपल तरीका है इसको आ, लेने का। लेकिन आपको बहुत सारी वीडियोस भी देखने को मिलेंगी कि यार ऐसे कर लो, वहां चले जाओ, यहां पे एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है, बाई पोस्ट आता है, बाई हैंड आपको लेना होता है, वगैरह वगैरह। अलग अलग लोगों ने अलग अलग अपनी थ्योरीज बना के बताई हुई है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल सीधा तरीका बताऊंगा लॉजिक वाइज। और आपको मैं जो कह रहा था परमानेंट एनरोलमेंट का सर्टिफिकेट जो होता है, परमानेंट एनरोलमेंट का सर्टिफिकेट ऐसा होता है, ये आपको जब भी मिलेगा जब आपका all india bar examination का पेपर क्लियर होता है। जब आपके हाथ में C O P होगी, C O P जो एक नंबर होगा, C O P नंबर जब आपके पास आ जाएगा जब भी आपको C O P मिलेगी। और यहां पे आपका एनरोलमेंट सर्टिफिकेट के ऊपर, परमानेंट एनरोलमेंट के सर्टिफिकेट के ऊपर आपका जो है C O P नंबर भी होता है। अब इसका एक प्रोसीजर होता है। फॉर एग्जांपल आप एक लॉ स्टूडेंट हो, आपने अपनी एल एल बी पास कर ली, अब आपको एज एन एडवोकेट अपनी प्रैक्टिस चालू करनी है, अपने नाम के आगे एडवोकेट भी लगाना है और साथ में कोर्ट में जाके केसेस लड़ने हैं, प्रैक्टिस करनी है। उसके लिए आप अपने स्टेट के बार काउंसिल के ऑफिस में जाओ। अगर नहीं पता कहां पर है भाई, गूगल पे सर्च करो कि मेरा आ, मैं फॉर एग्जांपल दिल्ली में रहता हूं तो दिल्ली का स्टेट बार काउंसिल आपको कहां पर है, वहां पे आप गूगल पे जाइए, गूगल पे जाके अपना स्टेट बार काउंसिल के ऑफिस में जाइए, वहां पर बोलिए मुझे as an advocate fresh enrolment अपना कराना है, तो वहां पर आपको फॉर्म दिया जाएगा, वो फॉर्म आपको भरना है। हजार रुपए का आपको फॉर्म वो खरीदना पड़ेगा। तो हजार रुपए का जब आपने फॉर्म अपना खरीद के भर लिया, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करने होते हैं कि अपना आ, सारे के सारे एल एल बी की मार्कशीट्स, आपकी एल एल बी की जो भी प्रोविजनल सर्टिफिकेट होता है वो आपको अटैच करना पड़ता है। इसके बाद ये सब आपने करने के बाद आपको एक एफिडेविट भी अटैच करना होता है कि हाँ जो मैंने डॉक्यूमेंट्स अटैच करे हैं और एक्चुअल में मैं एल एल बी पास हो चुका हूं, इसका मैं आपको डिक्लेरेशन दे रहा हूं एक एफिडेविट के फॉर्म में। तो ये आपने पूरा जब कंप्लायंस कर लिया, उसके बाद आपको फीस पे करनी होती है। फॉर एग्जांपल दिल्ली की मैं बात करूं तो दिल्ली में approximately fifteen to sixteen thousand rupees आपके खर्च होंगे आपको दिल्ली बार काउंसिल के अंदर एज एन एडवोकेट अगर एनरोलमेंट कराना है तो। जैसे आपने एनरोलमेंट करा लिया, बात खत्म। अब वो आपका पर्टिकुलर एनरोलमेंट है वो प्रोविजनल एनरोलमेंट होता है, वो आपका केवल और केवल दो साल तक के लिए वैलिड होता है। अब दो साल के अंदर अंदर आपको all india bar examination, जो मैंने आपको अभी सर्टिफिकेट्स दिखाए हैं, इसका एग्जाम आपको देना पड़ेगा और आप इसको क्लियर करोगे। जैसे ही आप अपना all india bar examination का रिजल्ट आ जाता है और आपका पास हो जाता है, उसके दो या तीन महीने के बाद नोटिफिकेशन जारी होती है, जैसे ये वाली नोटिफिकेशन जारी करी गई है, फिर आपको जो अपनी सी ओ पी मिलती है। अब ये जो सी ओ पी है, ये आपको सी ओ पी मिलेगी कैसे? फॉर एग्जाम्पल आंध्र प्रदेश, अगर आप अपने आंध्र प्रदेश में रहते हो तो आप अपनी आंध्र प्रदेश की स्टेट बार काउंसिल में जाओगे, जहां मैंने आपको दिल्ली के लिए अभी एनरोलमेंट के लिए भेजा था ना, तो आप वहीं पे जाओगे और आप उन्हें बोलोगे कि भैया देखो रिजल्ट की अपनी all india bar examination जब आपका पास हो जाएगा उसकी प्रिंट आउट निकाल के आप स्टेट बार काउंसिल के पास जाइएगा, अपनी अपनी स्टेट बार काउंसिल के पास जाइएगा, उन्हें दिखाइएगा ये देखिए भाई मेरा ये रिजल्ट पास है, अब मेरा जो है certificate of practice का सर्टिफिकेट भी रेडी हो चुका है, बार काउंसिल की वेबसाइट पे भी ये चीज आ चुकी है, आप मेरा सी ओ पी दीजिए। तो वो आपको स्टेट बार काउंसिल वाले इतने बंडल में से आपका सी ओ पी ढूंढेंगे, आपका नंबर मांगेंगे, एनरोलमेंट नंबर, तो उसके बाद आपको सी ओ पी मिल जाएगी। और आपको परमानेंट एनरोलमेंट सर्टिफिकेट कैसे लेना है, जो मैंने आपको भी यहां पे दिखाया है, ये परमानेंट एनरोलमेंट सर्टिफिकेट। इसके लिए क्या होता है कि कुछ स्टेट्स का अलग अलग प्रोसीजर, जैसे मैं दिल्ली की बात करूं, अब नया रूल लाया गया है दिल्ली के अंदर कि अगर आप सी ओ पी ले रहे हो तो साथ में आपको एनरोलमेंट सर्टिफिकेट भी दे दिया जाएगा। लेकिन पहले क्या हुआ करता था कि सी ओ पी तो आपको मिल रही है, लेकिन परमानेंट एनरोलमेंट सर्टिफिकेट अगर आपको लेना है तो एक फॉर्म भरना पड़ता है। तो ये जो रूल है फॉर्म भरने का परमानेंट एनरोलमेंट सर्टिफिकेट लेने के लिए, ये कुछ स्टेट में हो सकता है, कुछ स्टेट में नहीं हो सकता है। जैसे मैं दिल्ली की बात कर रहा हूं, हमारे को तो भाई सी ओ पी के साथ में ही आपको परमानेंट एनरोलमेंट सर्टिफिकेट मिल रहा है, लेकिन आप दूसरे स्टेट में अगर हो, यू पी में हो, बिहार के हो या आंध्र प्रदेश के हो या एक्स वाई जेड कोई भी स्टेट के आप हो, तो वहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, फॉर्म भरना हो सकता है या फिर आप सी ओ पी के साथ में आपको मिल जाएगा। तो आप जब लेने जाओगे सी ओ पी अपनी स्टेट बार काउंसिल के अंदर, तो आप उनसे क्लैरिफाई ये चीज कर लेना, ठीक है। तो आप आंध्र प्रदेश के रहने वाले तो Andhra Pradesh state bar council, Assam and other state bar council, Bihar state bar council, Chhattisgarh state bar council, Delhi की state bar council, Gujarat bar Gujarat की बार काउंसिल के अंदर Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Jharkhand and Karnataka, Kerala, Madhya Pradesh, Maharashtra and Goa. Maharashtra और गोवा का मिक्स है, एक ही जो है आ, इनका स्टेट बार काउंसिल है, याद रखिएगा। Maharashtra and Goa, Manipur, Meghalaya, Orissa, Punjab and Haryana, Rajasthan, Tamil Nadu, Telangana, Tripura, Uttar Pradesh, Uttarakhand, West Bengal, इन सभी स्टेट्स के जो बच्चे जिन्होंने ए आई बी अपना एग्जाम दिया था, इन सभी स्टेट के बच्चों के जो सीओपीज हैं, bar council of India ने सीधा एक सिंपल काम कर दिया कि भैया आप अपनी स्टेट बार काउंसिल का ऑफिस जाइए और वहां से उनकी अपनी सी ओ पी उठा लीजिए, बात खत्म। bar council of India का टेंशन खत्म, बार काउंसिल ने टेंशन अपनी जो है स्टेट बार काउंसिल को ट्रांसफर कर दी है, बात खत्म। अब आपको अपने में स्टेट बार काउंसिल में जाके अपना पूछ लेना, बात खत्म।
बस इतना सा आपको काम करना है, इतना सा आप काम कर लेते हो तो आपको ये दोनों सर्टिफिकेट जो मैंने आपको दिखाए हैं, आपका एक तो सी ओ पी का और एक आपका परमानेंट एनरोलमेंट का आपको मिल जाएगा सिंपल तौर पे। फिर आप अपना परमानेंट तरीके से अपनी लाइफ टाइम तक अपनी प्रैक्टिस पूरे ऑल ओवर इंडिया के तौर पे कर सकते हो। बस यहाँ पे अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके लोगों को शेयर जरूर करेगा, क्योंकि लोगों के मन में बहुत ज्यादा मिथ रहता है, लोगों को पता ही नहीं होता है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको क्लीन शब्दों में मैंने आपको दी है। अगर कोई भी डाउट आपका बनता है तो वो डाउट मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर डाल दीजिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो अगर बनाना चाहूं, अगर आपका डाउट इतना रेलेवेंट लगता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाकर उस पर्टिकुलर डाउट को क्लैरिफाई कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।